Welcome back to Jiva Health Show. हमारे बीच उपस्थित हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान, जो कि दे रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक निदान। यदि आप भी उनसे वार्तालाप करना चाहते हैं, कॉल कीजिए इन नंबर्स पर flashing on your screen right now. Doctor साहब, welcome back after the break.
शुक्रिया जी।
और ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपसे जानना चाह रही थी कि Jiva Ayurveda में Hair Problems के लिए क्या क्या उपलब्धियां हैं।
जी देखिए, Jiva Ayurveda में जो भी हम काम करते हैं Hair Problems की, चाहे और भी कोई बीमारी की, सबसे पहले हम एनालाइज करते हैं कि ये प्रॉब्लम्स इतनी क्यों बढ़ रही हैं, what is the root cause.
जी।
Sometimes जो है उसका कॉज बॉडी के अंदर ना होके बाहर भी हो सकता है, तो हमें वो सारी चीज़ें एनालाइज करके फिर हम उसके अकॉर्डिंगली जो है उसकी चिकित्सा सूत्र तैयार करते हैं।
जी।
और वो चिकित्सा सूत्र कहाँ से मिलता है?
अच्छा।
हमारे जो शास्त्र हैं। और मुझे खुशी है कि काफ़ी काम हमने किया है और काम भी हम आगे इसमें कर रहे हैं। ख़ासतौर से बालों की जो आपने बात की, तो जैसे मैंने कहा कि जो बालों की प्रॉब्लम्स हैं उनका कनेक्शन पेट से होता है, तो पेट के लिए हम दवाइयाँ देते हैं। जो बाल वालों किसी का स्ट्रेस से रिलेशन है तो स्ट्रेस के लिए उसको दवाइयाँ देते हैं। और हमने कुछ प्रोडक्ट्स बनाए हैं, जनरल प्रोडक्ट्स। तो हमने एक हेयर टॉनिक बनाया है, एक पूरा हेयर केयर पैक बनाया है जो हेयर केयर के लिए। हेयर केयर तो सभी को करनी चाहिए, जिसके बाल नहीं गिर रहे उसको भी करनी चाहिए ताकि आपके बाल आगे ना गिरें। तो इस प्रकार से हम पूरा काम करते हैं जीवन।
बहुत बढ़िया। और डॉक्टर साहब, अब मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ।
जी।
ऐसे एक व्यक्ति जिन्होंने Jiva Ayurveda से ट्रीटमेंट ली और उन्हें कैसा लगा, आइए देखते हैं।
जी बिल्कुल
नमस्कार सर, मेरा नाम अर्चना इंदौरा है। मैं राजस्थान भरतपुर से आई हूँ। मुझे पिछले 20 सालों से तो सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी और 5-6 सालों से ये आर्थराइटिस की। यहाँ पे हमने टीवी में प्रोग्राम देखा था चौहान साहब का, उससे हमें प्रेरणा मिली और हम फिर यहाँ पर आए। पंचक्रिया वगैरह सब करवाई हमने, बहुत ही हमें आराम मिला है। दवाइयाँ खाते रहते, वरना एलोपैथिक तो उनके साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो इस तरह से मुझे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। मेरे बच्चे को भी मैं लेके आई थी डिप्रेशन के लिए, उसको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। और यहाँ का पूरा स्टाफ बहुत अच्छा है। पंचक्रिया मैं तो कहती हूँ हर एक स्वस्थ व्यक्ति को भी करवाना चाहिए पंचक्रिया। और मैं अब की बार आऊँगी तो अपने हस्बैंड को लेकर ज़रूर आऊँगी, मैंने उनसे फ़ोन पे भी बता दिया है। और बहुत अच्छा। और मैं यही ईश्वर से प्रार्थना करूँगी कि चौहान साहब का जो सपना है कि घर घर आयुर्वेद पहुँचे, तो उसमें अब हम एक परिवार, जीवा परिवार में ही शामिल हो गए, तो हमारा भी यही संकल्प है। और मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करूँगी कि ये सपना जल्दी ही साकार होगा।
वाह, बहुत अच्छी लगी मुझे इनकी बात डॉक्टर साहब। और उन्होंने कहा कि ये अपने हस्बैंड को भी लेकर आएंगी।
जी। देखिए, उन्होंने जो कहा कि पंचकर्म जो है बहुत अच्छी चीज़ है, और ख़ास तौर से जो ये चीज़ सभी लोग हमारे यहाँ आके कहते हैं कि जीवा में जो काम होता है वो अलग तरह से। पंचकर्म तो दुनिया भर में चलता है, सब जगह पंचकर्म होता है, सब जगह आयुर्वेद के प्रोडक्ट मिलते हैं, लेकिन अगर आप सुनें तो लोग कहते हैं कि यहाँ कुछ अलग होता है। चाहे वो योग है, चाहे वो हमारा जो पंचकर्म की क्रियाएं हैं, चाहे हमारा जो औषधि का जो काम है, हमारा जो औषधि निर्माण है वो अलग है।
जी।
और एक चीज़ बहुत अच्छी उनकी लगी कि उन्होंने ईश्वर से प्रार्थना की कि भाई हमारा जो सपना है घर घर में आयुर्वेद पहुंचाने का, और डेफिनेटली वो खुद इसमें शामिल हुई हैं अभी। और मैं सभी दर्शकों से कहूँगा कि आप लोग भी इस मुहिम में शामिल हों ताकि हम जल्दी से जल्दी घर घर में आयुर्वेद पहुँचाएँ। और क्यों पहुँचाएँ? क्योंकि हर व्यक्ति का अधिकार है कि वो स्वस्थ रहे और उस अधिकार को प्राप्त करने के लिए आयुर्वेद उसको थोड़ा बहुत जानना पड़ेगा, आयुर्वेद को सीखना पड़ेगा। और हमारा जीवा में केवल एकमात्र यही उद्देश्य है और हम कुछ नहीं करते हैं, दिन रात इसी पर चिंतन करते हैं कि कैसे हम पूरे विश्व भर को स्वस्थ बना सकें।
वाह, Jiva Ayurveda की मदद से let's all reclaim our birth right to be healthy.
जी
इसी के साथ अगले कॉलर लाइन पर हैं।
बिल्कुल।
नमस्ते जी, welcome to Jiva Health Show.
हाँ, नमस्ते मैम।
आपका शुभ नाम?
कविता।
कविता जी, कहाँ से बोल रही हैं आप?
मैम मैं गुड़गांव से बोल रही हूँ।
हाँ जी कविता जी नमस्कार,
नमस्कार डॉक्टर
बताइए जी क्या पूछना चाहते हैं?
सर, मेरे फेस पे 4-5 साल से छाइयाँ हो गई हैं ओनली चीक्स पर।
अच्छा
सर मैंने काफ़ी इंग्लिश दवाइयाँ भी की हैं लेकिन मुझे बिल्कुल भी कोई असर नहीं हुआ, जिसके कारण मेरा सारा फेस वो थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा और बढ़ती जा रही है।
अच्छा
ओनली चीक्स पे है सर।
अच्छा, देखिए दो चीज़ें हैं इसमें, आप ज़रा ध्यान से समझिए। एक तो झाइयाँ होती हैं, ब्लेमिशेस जिसको बोलते हैं, और एक पिगमेंटेशन हो जाता है, यानी कि पूरा परमानेंट कलर ब्लैक हो जाता है।
हाँ जी।
ऐसा तो नहीं हुआ अभी आपको?
नहीं सर, बिल्कुल मेरी सर मैंने दवाइयाँ की हैं तो उसकी वजह से मेरी थोड़ी लाइट हो गई है।
अच्छा, गुड, वेरी गुड।
सर मुझे पिगमेंटेशन है।
क्योंकि दोनों में अलग अलग ट्रीटमेंट है और pigmentation is more difficult to treat, ये मैं आपको बता दूं। पिगमेंटेशन एक बार हो जाता है यानी कि आपके स्किन का पिगमेंट ही बदल गया।
हाँ जी।
झाइयाँ या ब्लेमिशेस तो थोड़ा कुछ टॉक्सिन्स होते हैं जो हमारी स्किन में जाके जमा हो जाते हैं और वो हम टॉक्सिन्स उनको क्लीन करते हैं तो उसमें आराम जल्दी आ जाता है। हमारी स्किन की 7 लेयर्स होती हैं आयुर्वेद के अनुसार। तो ये आपका जो प्रॉब्लम है ये ज़्यादा गहरा नहीं है, ये एट the most तीसरी लेयर तक जाता है।
हाँ जी।
तो तीसरी लेयर का हम लोकली भी क्लीन कर सकते हैं और इंटरनली भी हम आपको क्लीनलीनेस के लिए कुछ औषधियाँ देंगे। लोकली क्या करना है कि आप तिल का तेल ले लीजिए और तिल का तेल आप जेंटल मसाज करेंगे।
हाँ जी।
इसमें स्क्रबिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि ऑलरेडी डेड सेल्स वहाँ नहीं है।
ठीक है।
तो मसाज करने से आपके त्वचा के पोर्स खुलते हैं, तेल अंदर घुसता है उसमें। उसके बाद आप स्टीम करेंगे, स्टीम करने से टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं, थोड़ा पसीना भी आएगा। उसके बाद आपको लेप लगाना है और लेप किस चीज़ का लगाना है? मसूर की दाल।
वाह,
मसूर की दाल आपके घर में होती है, आपने एक कहावत सुनी होगी, वो कहते हैं ये मुंह और मसूर की दाल।
<laughs> धुली हुई दाल, धुली हुई मसूर की।
<laughs> हाँ जी, तो मसूर की जो दाल होती है लाल रंग वाली, पिंक कलर की, उसको पीस करके उसका आटा बनाइए और उसका लेप लगाइए इस पर, फेस पैक जिसको हम बोलते हैं वो लगाइए और आपको काफ़ी इसमें तुरंत रिलीफ मिलेगा।
जी जी, हाँ हाँ।
लेकिन ये पूरा ट्रीटमेंट नहीं है, जैसा हम बार बार कहते हैं, इंटरनल मेडिसिन तो खानी पड़ेगी। जो विकृति हमारे शरीर में एक बार कहीं पर हो जाए उसको हम इंटरनल मेडिसिन्स के माध्यम से उसको हम बैलेंस करते हैं, दोषों का जो प्रकोप होता है उसको बैलेंस करते हैं विद परहेज। हमारे यहाँ एक बड़ा जीवा में एक विशेष हमारा इंस्ट्रक्शन है पेशेंट्स के लिए भी और हमारे डॉक्टर्स तो करते ही हैं कि जब हम चिकित्सा करते हैं तो चिकित्सा में ऐसा नहीं कि आपको दवाई दी और बस चली, दवाई के साथ साथ आपको पूरा डाइट, आपका लाइफस्टाइल, आपको क्या चीज़ करनी है, कैसे करनी है, ये सब इंस्ट्रक्शन आपको दी जाती है। और केवल दे के हम छोड़ते नहीं आपको, 15 दिन बाद आपको कॉल भी करते हैं, पूछते हैं कोई समस्या है नहीं है। इसीलिए हमारे यहाँ रिजल्ट्स आते हैं और जो लोग इसको फॉलो नहीं करते उनको रिजल्ट नहीं भी आते हैं।
Thank you so much for calling.
हाँ जी।
तो दोस्तों, अगर आप भी वार्तालाप करना चाहते हैं the famous doctor Pratap Chauhan के साथ, कॉल कीजिए इन नंबर्स पर flashing on your screen right now. Doctor साहब, सवाल बहुत है मेरे मन में और स्पेशली मैं जानना चाहती हूँ कि Hair Problems के लिए आयुर्वेद में क्या क्या सोल्यूशंस मौजूद हैं, लेकिन फिलहाल वक्त आ गया है एक ब्रेक का।
जी बिल्कुल।
So friends, don't go anywhere, क्योंकि बहुत सारे अच्छे आयुर्वेदिक उपचार से आपको हम परिचित कराने वाले हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
घर घर आयुर्वेद, इस मिशन के तहत Jiva Ayurveda ने अपनी स्वास्थ्य सेवाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए देश के कई शहरों में Jiva Ayurveda सेंटर्स की स्थापना की है, जहां आप पा सकते हैं अपने किसी भी रोग के लिए एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स की राय और उपाय। Jiva Ayurveda के किसी भी सेंटर से जुड़ने के लिए आपको याद रखना है सिर्फ एक नंबर, यानी आपकी सेहत का नंबर 01294040404।